Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.2 से क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे। Can you draw a triangle which has, क्या आप ऐसा ट्राइंगल बना सकते हैं जिसके अंदर ये यहाँ पे ए बी सी डी चार पार्ट दे रखे हैं। तो पहले हम ए पार्ट पढ़ेंगे कि क्या लिखा हुआ है। आते हैं आंसर शीट पे। तो ए पार्ट के अंदर लिखा हुआ है exactly one line of symmetry, यानी कि क्या आप कोई एक ऐसा ट्राइंगल बना सकते हैं जिसमें एग्जैक्टली एक ही symmetry लाइन हो। तो इसका आंसर है यस, क्योंकि हमें पता है कि आइसोसेलेस ट्राइंगल के अंदर एक ही symmetry लाइन होती है। आइसोसेलेस ट्राइंगल यानी जिसकी दो साइड्स बराबर होती हैं। चलिए ड्रॉ कर देते हैं इस ट्राइंगल को। तो एक आइसोसेलेस ट्राइंगल बना रहा हूं मैं। ये मैंने बेस ले लिया, ये बेस मैंने कितना भी ले लिया, जब आप एक्चुअल ड्राइंग करोगे तो आप बेस कितना भी ले लो। अब जो दो साइड्स आपको इक्वल ले लिए ना, वो करने का तरीका ये है कि आप कितना भी कंपास खोल लीजिए ऐसे, और यहाँ पे ऐसे आर्क लगा लीजिए, और फिर इसको बिना छेड़े दूसरे पॉइंट पे रख के आप ऐसे एक आर्क लगा लीजिए। तो जहाँ पे ये इंटरसेक्ट होंगी ना, वो पॉइंट आप ले लेना। जब वो पॉइंट ले लोगे और इस पॉइंट से जो शुरू में आपने लाइन बनाई थी उन्हें जोड़ दोगे तो ये आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल तैयार हो जाएगा। ये देखिए, ये दोनों साइड्स बराबर आएंगी। इसकी symmetry लाइन भी बना के दिखा देता हूं मैं। उसके लिए ये जो तीसरी साइड है ना, जो बराबर नहीं है, इसका सेंटर चाहिएगा। ये है सेवन सेंटीमीटर की, सेवन का हाफ होता है थ्री पॉइंट फाइव। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल की symmetry लाइन, ये जो अनइक्वल साइड होती है, इसके सेंटर से और ऊपर का जो वर्टेक्स होता है उससे पास होके जाती है, ऐसे बिल्कुल सेंटर से जाएगी। ये symmetry लाइन है इसकी। तो ये हो गई है एक symmetry लाइन एल। अब ये जो दो पार्ट बने हैं ना, ये बिल्कुल सेम बनेंगे और यहां से फोल्ड करने पर एक दूसरे को पूरा ओवरलैप करेंगे। B part, exactly two lines of symmetry. क्या ऐसा ट्राइंगल बना सकते हो आप जिसके अंदर exactly two lines of symmetry हो, यानी बिल्कुल दो, ना दो से कम ना दो से ज्यादा? इसका आंसर है नो। ऐसा ट्राइंगल हम बना ही नहीं सकते। हम ऐसा ट्राइंगल बना सकते हैं जिसमें एक symmetry लाइन होती है, ऐसा बना सकते हैं जिसमें तीन होती हैं, लेकिन ऐसा नहीं बना सकते जिसके अंदर एग्जैक्टली दो। तो इसका आंसर तो होगा नो। अब आते हैं सी पार्ट पे। सी पार्ट के अंदर है exactly three lines of symmetry, जिसके अंदर तीन लाइंस ऑफ symmetry हो, तो ऐसा ट्राइंगल हम बना सकते हैं। इसका आंसर है यस।
क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल जो होता है उसकी तीन symmetry लाइंस होती हैं। मैं लिख देता हूं यहां पे इक्विलेटरल ट्रायंगल। मुझे पीछे वालों में भी लिखना चाहिए था कि ऐसा ट्रायंगल जो होगा उसका नाम क्या होगा। इसका आंसर यस होगा और इसका जो ट्रायंगल का नाम होगा आइसोसेलेस ट्रायंगल, जिसमें कोई, जिसमें दो लाइंस हो symmetry की, ऐसा कोई ट्रायंगल नहीं होता। नो लिख के लिख देंगे कि such triangle is not possible to form. ये थोड़ा लैंग्वेज आपको लिखना पड़ेगा। अब ये सी पार्ट कर रहे हैं हम, एग्जैक्टली 3 लाइंस ऑफ symmetry तो बना सकते हैं, आंसर है यस, और ट्रायंगल होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल। अब इक्विलेटरल ट्रायंगल जब आपको बनाना हो तो उसका स्टेप्स देख लीजिए, अगर आप बनाने के लिए आ जाए। सबसे पहले तो आप एक बेस लाइन बना लीजिए और उसका मेजरमेंट ध्यान रखना कि कितना है। मैं बना रहा हूँ यहाँ पे एक बेस लाइन, ये है 6 सेंटीमीटर की। अब जो बाकी की इसकी जो दो साइड्स होंगी वो भी मुझे 6 ही चाहिए। उसके लिए मैं कंपास के ऊपर ये 6 ले लूँगा। ये मैंने 6 ले लिया, इतना ही मेजरमेंट ले लिया। एक बार इस पॉइंट से ऐसे आर्क लगाऊंगा और एक बार दूसरे पॉइंट से लगाऊंगा और यहाँ पे ये आर्क इंटरसेक्ट करेगी। जिस पॉइंट पे ये आर्क्स दोनों इंटरसेक्ट करेंगी वो पॉइंट नीचे वाली लाइन के दोनों पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे होगा, और वो कितना, वो जितना हमने यहाँ लिया है सिक्स, सिक्स ही लिया है ना ये भी। तो इस तरह से आप एक इक्विलेटरल ट्रायंगल तैयार कर लेते हैं। अब इसकी तीन symmetry लाइंस होती हैं और वो लाइंस इनके वर्टेक्स से सामने वाली साइड के मिड पॉइंट से गुजरती हुई जाती हैं। तो इनका मिड पॉइंट भी मुझे पता करना आसान है क्योंकि मैंने साइड 6 ली है, तो मिड पॉइंट होगा 3। ये इसका सेंटर हो गया। तो एक symmetry लाइन इसकी ऊपर के वर्टेक्स और सामने की साइड से गुजरती हुई ऐसे जाएगी, ये होगी एक symmetry लाइन L1। दूसरी यहां से जाएगी सामने वाली साइड के मिड पॉइंट से, तो इसका मिड पॉइंट 3 होगा। ये हो गई है दूसरी symmetry लाइन, तो इसका नाम L2 रख देते हैं। तीसरी इस वर्टेक्स से निकलेगी और सामने वाली साइड के मिड पॉइंट से गुजरती हुई जाएगी, तो मिड पॉइंट यहाँ पे 3 के पास होगा।
और यहाँ से और मिड पॉइंट से ऐसे जाएगी। ये हो गया, ये एल थ्री हो गई, तीन symmetry लाइन हो गई है इसके अंदर। अगर आप बिल्कुल एग्जैक्ट करोगे ना, आपकी कंस्ट्रक्शन परफेक्ट होगी, तो ये तीनों लाइंस एक ही पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगी। ये हो गया तीन के लिए। डी पॉइंट पढ़ते हैं अब, नो लाइंस ऑफ symmetry. क्या ऐसा ट्रायंगल आप बना सकते हो जिसमें symmetry की कोई लाइन हो ही ना? तो इसका आंसर भी यस है, यानी कि जीरो symmetry लाइन हो, और ऐसा ट्रायंगल होता है स्केलिन ट्रायंगल। स्केलिन ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसकी तीनों साइड की लेंथ अलग अलग होती है, उसमें आप कोई symmetry लाइन बना ही नहीं सकते। मैं एक स्केलिन ट्रायंगल ही बना के दिखा देता हूं आपको। तो कुछ भी अलग अलग मेजरमेंट ले लेना आप। ये मैं नीचे का बेस बना रहा हूं, ये मैंने बना दिया। अब मैं कोई साइड ले लूंगा इसमें, इससे थोड़ी अलग ले लूंगा, जितनी ये है ना इससे अलग ले लेता हूं मैं। देखिए मैंने ये ले ली, इतनी ले ली, ये इससे अलग है ना, तो यहाँ पे मैंने कटिंग मारी। अब इससे अलग कुछ और ले लेता हूँ, थोड़ी छोटी ले लेता हूँ ऐसे, ये ले ली मैंने। तो ये ये साइड, ये साइड और ये साइड, ये तीनों साइड डिफरेंट मेजर की हैं। यहाँ पे एक पॉइंट आएगा और इस पॉइंट को जोड़ देंगे तो ऐसा ट्रायंगल तैयार होगा जिसकी तीनों साइड की लेंथ डिफरेंट है, यानी कि स्केलिन ट्रायंगल होगा वो। अब आप इसमें देखिए, आप इसमें symmetry लाइन अगर बनाने की कोशिश भी करेंगे तो आपके जो दो पार्ट आएंगे ना वो सेम नहीं आएंगे। अगर इस वर्टेक्स से मैं इस साइड के यहाँ मिड पॉइंट से ले जाता हूँ, ये मैं रफली कर रहा हूँ, ये symmetry लाइन मत समझना आप इसको, सिर्फ समझाने के लिए कर रहा हूँ। तो अगर मैं इसे ऐसे ले गया तो ये जो पार्ट है और ये पार्ट आप देख भी पा रहे होगे सेम नहीं है बिल्कुल, इसका कुछ अलग ही शेप है, इसका कुछ अलग है। फोल्ड करोगे तो ओवरलैप नहीं करेंगे। दूसरा दिखा दूं, अगर मैं यहां से इसे ऐसे फोल्ड करूं ऊपर के वर्टेक्स से बिल्कुल ऐसे 90 डिग्री पे या किसी भी डिग्री पे करूं, मगर इसका सेंटर भी लेता हूं सामने वाली साइड का, जैसा कि हम आइसोसेलेस में और इक्विलेटरल में करते हैं, तो भी आप देखना इस रेड लाइन ने जो दो ट्रायंगल तैयार किए हैं इनका साइज बिल्कुल अलग है, तो ये ओवरलैप कर ही नहीं सकते। अब तीसरी भी दिखा देता हूं मैं इसमें, तीसरे वर्टेक्स से जाती हुई लाइन और सामने की साइड के मिड पॉइंट से गुजरती हुई लाइन, तो ये जो दो शेप आई हैं ये भी बिल्कुल इसमें अलग ही हैं। अगर आप इसे फोल्ड करोगे तो ये कोना थोड़ा एंगल जो है ये पतला है, ये एंगल मोटा है, तो ये इसके ऊपर पूरी तरह से ओवरलैप नहीं करेगा। तो इसकी नो symmetry लाइन यानी स्केलिन ट्रायंगल की symmetry लाइन होती ही नहीं है।
तो ये डी पार्ट था, लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।